हेलो welcome friends तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila University Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पेपर सेवन के ऑफिशियल सिलेबस को डिस्कस करेंगे। सिलेबस के साथ साथ दोस्तों एग्जामिनेशन के लिए मार्किंग पैटर्न एवं एग्जामिनेशन पैटर्न क्या रहने वाला है अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए, इसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों पेपर सेवन में आपका जो सिलेबस बटा हुआ है वो चार भागों में बटा हुआ है। पहला भाग में दोस्तों पोएम दिया गया है, दूसरा भाग में एस्से दिया गया है, तीसरा भाग में शॉर्ट स्टोरी दिया गया है और चौथा भाग में एक नॉवेल दिया गया है। तो इन्हीं चारों सेक्शन को आपको एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना है और इसी चारों सेक्शन से एग्ज़ाम में क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पहले पार्ट को कवर कर लेते हैं। पहले पार्ट कहने का अर्थ पोएम सेक्शन। दोस्तों पोएम सेक्शन में आपको ये सभी पोएम पढ़ना होगा। कौन-कौन पोएम पढ़ना होगा? तो आपको पढ़ना होगा poetry and sonnet to the moon, और ये दोनों पोएम जो है दोस्तों ये एच एल बी डिरोजियो के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट जो दोस्तों आपका पोएम पढ़ना होगा वो है the lotus and our casuarina tree, और ये दोनों पोएम तोरू दत्त के द्वारा लिखा गया है। इसी प्रकार से दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर का भी आपको दो पोएम पढ़ना होगा, एक सेपरेशन और एक साइलेंट स्टेप। नेक्स्ट दोस्तों श्री अरविंदो का भी आपको दो पोएम पढ़ना होगा, पहला ट्रांसफॉर्मेशन एंड दूसरा the tiger and the deer. इसी प्रकार से दोस्तों आपको सरोजनी नायडू का भी दो पोएम पढ़ना होगा, एक विलेज सॉन्ग और एक द प्रदानासीन। इसी प्रकार से दोस्तों निजिम इजिकिल का भी आपको दो पोएम पढ़ना होगा, पहला नाइट ऑफ स्कॉर्पियन एंड दूसरा आइसलैंड। इसी प्रकार से दोस्तों आपको कमला दास का एक पोएम पढ़ना होगा और इस पोएम का नाम है एन इंट्रोडक्शन। इसी प्रकार से दोस्तों आपको एक पुरुषोत्तम लाल का भी पोएम पढ़ना होगा और इस पोएम का नाम है अलीफ। इसी प्रकार से दोस्तों आपको ए के रामानुजम का भी एक पोएम पढ़ना होगा और इस पोएम का नाम है ऑबिचुरी। सेम इसी प्रकार से दोस्तों शिव के कुमार का आपको दो पोएम पढ़ना होगा, पहला इंडियन वीमेन और दूसरा इंसोम्निया। और लास्ट आपको पढ़ना होगा दोस्तों जयंत महापात्रा का भी दो पोएम, पहला है डाउन एट पुरी एंड दूसरा है स्नो इन लोवा सिटी। तो आप देखें आपको ग्यारह पोएट का ये जितने भी पोएम देख रहे हैं, इन सभी पोएम को आपको पढ़ना होगा। लेकिन आप घबराना मत, आप जिस भी एग्ज़ाम में बैठोगे उस एग्ज़ाम के लिए हम आपको केवल और केवल चार से पाँच पोएम ही इसमें से सेलेक्ट करके देंगे और वो हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। तो इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे, जब एग्ज़ाम करीब आता है तो हम लोग ये क्वेश्चन बनाते हैं, उस टाइम इसको हम लोग कवर करेंगे। तो दोस्तों ये हो गया आपका पोएम सेक्शन। अब चलते हैं हम आपको एस्से सेक्शन की ओर ले चलते हैं। दोस्तों एस्से में आपको टोटल सात एस्से पढ़ना होगा। पहला एस्से पढ़ना होगा दोस्तों द सेक्रेट ऑफ वर्क, और ये लिखा गया है स्वामी विवेकानंद के द्वारा। अगला इससे आपको पढ़ना है दोस्तों इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, ये लिखा गया है दोस्तों महात्मा गांधी के द्वारा। इसी प्रकार से दोस्तों आपको अगला जो इससे पढ़ना है ये है एजुकेशन फॉर न्यू इंडिया, और ये लिखा गया है राजगोपालाचारी के द्वारा। अगला आपको इससे जो पढ़ना है दोस्तों ये पढ़ना है आपको सर्वपल्ली राधाकृष्णन का, और इस इससे का नाम है साइंस ह्यूमैनिटीज एंड रिलीजन। इसी प्रकार से दोस्तों आपको जवाहरलाल नेहरू का भी एक एस्से पढ़ना होगा और इस एस्से का नाम है व्हाट इज़ कल्चर. इसी प्रकार से दोस्तों आपको नीरज सी चौधरी का भी एक इससे पढ़ना होगा और इसका नाम है the eternal silence of this infinite clouds. तो दोस्तों ये हो गया आपका नीरज सी चौधरी का एस्से। इसी प्रकार से एक जो लास्ट मेरा एस्से है और ये मीनू मसानी के द्वारा लिखा गया है no man is an island. तो देखिए आप, आपको इन सातों इससे को भी आपको एग्ज़ाम के लिए कवर करना है और इस एस्से सेक्शन से भी आपको ज़्यादा पढ़ना नहीं है। जो भी एग्ज़ाम में आप बैठोगे उस एग्ज़ाम के लिए मैं सात में से केवल और केवल दो आपको सेलेक्ट करके दूंगा और वही दो आएगा कंफर्म। तो दोस्तों ये हो गया एस्से सेक्शन। अब चलिए हम आपको शॉर्ट स्टोरी सेक्शन में ले चलते हैं। दोस्तों आपको स्टोरी भी कम से कम आठ स्टोरी पढ़ना होगा। पहला स्टोरी पढ़ना होगा द बाबूज ऑफ नेंजूर और ये रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया है। इसी प्रकार से दोस्तों आपको एक स्टोरी जो पढ़ना है ये है एन एस्ट्रोलॉजर्स डे और ये आर के नारायण के द्वारा लिखा गया है। इसी प्रकार से एक आपको पढ़ना है राजा राव का कंपेनियंस, मुल्क राज आनंद का द ब्रदर्स, खुशवंत सिंह का कर्मा, उसके बाद भवानी भट्टाचार्य का आपको पढ़ना है ग्लोरी ऑफ ट्विलाइट, के ए अब्बास का पढ़ना है स्पैरोस एंड अरुण जोशी का जो आपको पढ़ना है शॉर्ट स्टोरी ये है द होम कमिंग. तो दोस्तों ये तो हो गया शॉर्ट स्टोरी। इसी प्रकार से दोस्तों लास्ट में आपको चौथा सेक्शन में आपको एक पढ़ना होगा नॉवेल, और ये नॉवेल कौन है तो ये नॉवेल है द गाइड आर के नारायण के द्वारा लिखा गया है। दोस्तों बहुत ही फेमस ये नॉवेल है, इस नॉवेल के ऊपर फिल्म भी बन चुका है। तो दोस्तों ये तो हो गया आपका सिलेबस। एक बार फिर मैं आपको बता देता हूँ, ये जो चार सेक्शन देखे हो आप, ये हो गया पहला पोएम सेक्शन, दूसरा हो गया आपका दोस्तों एस्से सेक्शन, तीसरा हो गया दोस्तों आपका शॉर्ट स्टोरी सेक्शन और चौथा सेक्शन हो गया नॉवेल सेक्शन। इन्हीं चारों से एक एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है जो कि सत्रह मार्क्स का होता है। तो एक क्वेश्चन सत्रह मार्क्स का, तो चारों से एक एक आएगा तो सत्रह चौका अड़सठ, तो अड़सठ मार्क्स का आएगा लॉन्ग क्वेश्चन। और इन्हीं चारों से एक एक एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन आएगा और एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन होगा आठ मार्क्स का। तो एक क्वेश्चन आठ मार्क्स का, तो चार आठ चौक बत्तीस, तो बत्तीस और अड़सठ को आप जोड़ोगे तो ये हंड्रेड मार्क्स हो गया। चलिए अब मैं आपको क्वेश्चन पेपर दिखलाता हूँ जो 2021 के एग्जाम में पूछे गए हैं। तो दोस्तों पहला नंबर जो प्रश्न आएगा ना वो एक्सप्लेनेशन का ही आएगा। जैसे देख लीजिए आप, ये आ गया ए हो गया और ए में अथवा करके आ गया, तो इन दोनों में से कोई एक आप जवाब दे दीजिए। इसी प्रकार से देख लीजिए बी हो गया तो बी का जवाब दीजिए या फिर बी में और करके जो दिया गया है इसका जवाब दीजिए, इन दोनों में से कोई एक का जवाब दीजिए। इसी प्रकार से देख लीजिए यहाँ पे सी हो गया, सी में आप या ऊपर वाले का आंसर दीजिए या फिर और करके जो ये दिया गया है इसका आंसर दीजिए। और इसी प्रकार से लास्ट में है डी, ये एग्जाम टाइम जो क्वेश्चन आया था वहीं पे मिसप्रिंट हुआ था, ये बी के जगह पे डी होगा, तो या तो इसका आंसर दीजिए या इसका आंसर दीजिए। तो देख रहे हैं ना ए बी सी डी चार हो गया, तो चारों सेक्शन से एक एक एक्सप्लेनेशन का प्रश्न आया। और देख लीजिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन ही आप देख लीजिए, ये चारों जो है ना आठ आठ मार्क्स करके हैं। देख लीजिए यहाँ पे आठ आठ मार्क्स करके ये चारों एक्सप्लेनेशन के प्रश्न है, यानी बत्तीस मार्क्स का एक्सप्लेनेशन का प्रश्न आएगा। और जितने भी चार सिलेबस में आप टॉपिक पढ़े हो इन्हीं चारों सेक्शन से आएंगे एक एक एक्सप्लेनेशन। तो ये तो हो गया दोस्तों आपका एक्सप्लेनेशन। अब चलिए मैं आपको लॉन्ग क्वेश्चन दिखलाता हूँ। जैसे देखिए पोएम सेक्शन था, मैं आपको बताया था कि पोएम सेक्शन से एक प्रश्न आएगा। तो देखिए पोएम में आपके पास इस प्रकार से ये पांच पोएम दिए होंगे और इसमें से किन्हीं एक पे आपको आंसर देना होगा और ये सत्रह मार्क्स का होगा। जैसे देख लीजिए sonnet to the moon, separation, village song, Indian women, down at pure, देख रहे हैं ना, ये सभी सिलेबस में था। और दोस्तों दूसरा नंबर क्वेश्चन में समझिए एक और आपके पास ऑप्शन होता है, या तो आप इस पोएम का आंसर दीजिए या फिर इसी में और करके दिया हुआ है जो आप पोएम पढ़े और उस पोएम का जो राइटर है इस राइटर से संबंधित, देख रहे हैं ना, एच एल बी डिरोजियो हो गया, श्री अरबिंदो हो गया, निजी मिजिकिल हो गया, शिवकी कुमार हो गया, ए के रामानुजम हो गया। तो या तो पोएम में से कोई एक आंसर दीजिए या फिर राइटर में से कोई एक आंसर दीजिए, तो दोनों में से कोई आप दे सकते हैं। पोएम का देना थोड़ा सिंपल हो जाता है। तो ये हो गया दूसरा प्रश्न। देखिए आप, ये भी था सत्रह मार्क्स का। इसी प्रकार से देखिए अब दोस्तों आया हुआ है नॉवेल सेक्शन से, देख रहे हैं ना, the guide से आया हुआ है, justify the title of the novel the guide, या फिर the guide में ही एक कैरेक्टर आता है राजू का, तो इनसे, यानी कि ऊपर वाला प्रश्न जो होगा जो होगा वो नॉर्मल क्वेश्चन होगा और इसी में जो नीचे वाला क्वेश्चन होगा और करके जो दिया होगा वो कैरेक्टर से होगा। जैसे ये राजू आ गया है तो अगर नेक्स्ट बार आएगा तो रोजी का आएगा, किसी और का आएगा, तो इस प्रकार से। तो ये तो हो गया नोवेल, नोवेल सेक्शन से देख लिया आप सत्रह मार्क्स का। इसी प्रकार से आप यहाँ पे देख लीजिए, ये आया हुआ है दोस्तों एस्से सेक्शन से। देखिए इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर या फिर no man is an island, और इस दोनों में से कोई एक का जवाब आपको देना होगा और ये भी सत्रह मार्क्स का। इसी प्रकार से ये तो था एस्से सेक्शन का। अब लास्ट में देख लीजिए आप स्टोरी सेक्शन का। स्टोरी सेक्शन में आप पढ़े थे द होम कमिंग या फिर द ब्रदर्स, तो इन दोनों में से किन्हीं एक का जवाब दीजिए और वो भी सत्रह मार्क्स का होगा। तो आपने देखा बहुत ही सिंपल सिंपल प्रश्न आएंगे। और दूसरी बात यह कि हर प्रश्न में आपके पास दो क्वेश्चन दिए होंगे और उस दोनों में से जो आपको आता है वो आप बनाइए। जैसे देखिए पहला प्रश्न में चार एक्सप्लेनेशन का रहेगा तो वो बत्तीस मार्क्स का होगा। दूसरा प्रश्न आएगा दोस्तों, इसमें पोयम से भी पाँच दिए होंगे और पोएट से भी पाँच दिए होंगे, और इस या तो आप पोयम में से पाँच में से कोई एक का जवाब दीजिए या फिर पोएट में से पाँच में से कोई एक का जवाब दीजिए, और ये भी हो जाएगा आपका सत्रह मार्क्स का। इसी प्रकार से शॉर्ट स्टोरी से दो आएगा, उस दोनों में से कोई एक का जवाब दीजिए, वो सत्रह मार्क्स का होगा। इसी प्रकार से एस्से में से आएगा दो, कोई एक का जवाब दीजिए, वो भी सत्रह मार्क्स का होगा। इसी प्रकार से नॉवेल से आएगा दो, उसमें से कोई एक का जवाब दीजिए, वो भी सत्रह मार्क्स का होगा। यानी चार प्रश्न होगा लॉन्ग तो सत्रह चौका अड़सठ, और चार प्रश्न होंगे एक्सप्लेनेशन यानी आठ चौक बत्तीस, तो अड़सठ और बत्तीस हंड्रेड मार्क्स। तो दोस्तों ये हो गया पेपर सेवन का सिलेबस। साथ ही साथ दोस्तों मैं बता दूं पार्ट थर्ड के लिए, पार्ट टू के लिए और पार्ट वन के लिए, और स्पेशली ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के लिए हम लोग हर सेशन के लिए ऑनलाइन बैच चलाते हैं। तो अगर आप ऑनलाइन बैच में जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। फिलहाल कोविड है, बहुत सार बहुत जगह कोचिंग जो है वो बंद रख बंद अभी हो रखा है, तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। कम समय में चारों पेपर का बेहतर ढंग से तैयारी हो जाएगा। साथ ही साथ हम लोग हर पेपर के लिए अपना खुद का क्लास नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि आपको बहुत हेल्प मिलेगा। एग्जामिनेशन में मार्क भी बेहतर आता है। वो गेस पेपर से बिल्कुल हटके होता है। गेस पेपर का लैंग्वेज थोड़ा टफ होता है और मैक्सिमम स्टूडेंट्स गेस पेपर का लैंग्वेज ही लिख करके एग्जाम में आते हैं। यही कारण है कि सबका एवरेज मार्क्स ही मिलता है। तो हम लोग खुद का बनाया हुआ जो हैंड रिटन नोट है, क्लास नोट्स, वो प्रोवाइड करेंगे चारों पेपर का। चारों पेपर का क्वेश्चन बैंक हो जाएगा, चारों पेपर का जो जो आपका जिसमें एक्सप्लेनेशन आता है वो हो जाएगा, जहाँ पे पोयम आता है वो वहाँ पे पोयम सेक्शन से पोयम का टेक्स्ट हो जाएगा। पेपर एट में फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन आता है, तो उसको कहने का अर्थ ये पूरे एक LNMU को टारगेट करते हुए हम लोग बैच को रन करेंगे और कर भी रहे हैं फिलहाल ही उसमें हम लोग। और मेनली उन्हीं चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो LNMU point of view से हैं, जो LNMU के सिलेबस में दिया गया है। तो अगर आप ऑनलाइन बैच से जुड़ना चाहते हैं या फिर चारों पेपर का कंटेंट लेना चाहते हैं तो ये नीचे जो आप नंबर देख रहे हो, जो डिस्प्ले हो रहा है, उस नंबर पे आप मुझे केवल व्हाट्सअप कर देना और जिस भी पार्ट से हो वो पार्ट अपना मेंशन कर देना। ये नंबर है सत्तर अड़तालीस बिरानवे सतासी एंड छियालीस। इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करना। Thank you so much दोस्तों।